हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आज आप लोगों के लिए एनसीईआरटी बुक का एनसीईआरटी बुक की एक नई पोएम लेकर आए हैं और इस पोएम का नाम है the ball poem. इस लेसन के माध्यम से पोएट हमको यह सिखाता है कि ये संसार जो है क्षणभंगुर है, आज हमारे पास जो है वह कल नहीं रहेगा। यही इस कविता के माध्यम से बताता है कि एक छोटा सा बच्चा है, वह गेंद के साथ खेल रहा था और एक दिन उसकी गेंद एक पॉन्ड में चली जाती है, तालाब में चली जाती है और वहाँ से वह उस गेंद को निकालने में असमर्थ है और बड़े ही बेकरारी से जो हार्बर है वह उस तट पर, तालाब हो नदी है, वाटर बॉडी जो है, वहाँ पर बड़े ही निराशा के साथ खड़ा होकर देखता है कि कल तक जिस गेंद से हम खेलते थे वह गेंद आज हमसे बिछुड़ जा रही, छूट जा रही है। तो जैसे हम लोग, आप लोगों ने बालपन में बहुत सी गेंद कपड़े की बना करके या वही कोई भी गेंद जो है बना करके खेले हों और अगल बगल खेत रहा हो और खेत में अगर आपकी गेंद चली गई तो आप बगैर किसी झंझट के गेंद को पकड़ने के लिए, बगैर किसी डर के गेंद को पकड़ने के लिए आप खेत में कूद गए और वहाँ से गेंद को निकाले। यह लगाव था। गेंद की कीमत वैल्यू तो बहुत कम है, बहुत सारी गेंदें आ जाएंगी, लेकिन उस गेंद के साथ जो उसकी जो यादें जुड़ी रहती हैं उसी को फुलफिल करने के लिए हम गेंद को अपनी ढूंढते हैं। लेकिन यह सब जानते हैं कि आज है तो कल है, कभी ऐसी स्थिति आती है कि गेंद नहीं मिलती है तो हम मायूस हो जाते हैं। क्योंकि गेंद हम खरीद सकते हैं लेकिन एक मायूसी सी हो जाती है उस गेंद के साथ जो हमारी यादें जुड़ी होती उसी को लेकर के। तो ऐसे हमारे जीवन में है, हम सब बहुत सारी वस्तुएं हमारे पास रहती हैं, लेकिन ऐसा आता है कि वह हमारी जो वस्तुएं होती हैं हमसे बिछुड़ जाती हैं और थोड़ा हमें रिग्रेट पछता पछतावा होता है। लेकिन यह नेचर का जो लॉ है, जो आज हमारे पास है कल नहीं रहेगी। तो जो हमारे पास आज हैं उनसे हमारा लगाव हो जाता है, लेकिन यह हमें सीखना है कि जो आज हमारे पास हैं कल हो सकता है ना हो। उस उस स्थिति में हमें धैर्य धारण करने की जो क्षमता है वह सीखना है। यही इस पोएम के माध्यम से पोएट हम लोगों को, आप लोगों को सिखाने की चेष्टा कर रहे हैं। तो हम लाइन बाय लाइन आप लोगों के सामने एक्सप्लेन करेंगे। आशा है कि आपको आसानी से समझ में आ जाएगा।
हाँ देखिए explanation. What is the boy now, अब जो बालक गेंद के साथ खेल रहा था उसकी गेंद जब चली जाती है। Who has lost his ball, lost माने खो देना, यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का हुआ प्रयोग, प्रयोग हुआ है। What is the boy now, अब बच्चा क्या करेगा, अब वह बालक छोटा सा क्या करेगा। Who has lost his ball, जिसने अपनी गेंद को खो दिया है। व्हाट क्या करेगा, what is he to do, वह क्या करेगा, वह बच्चा क्या करेगा। अब पोएट यहाँ पर बोलता है आई सा इट, मैंने देखा, इट माने गेंद को, गो माने जाते हुए, मियरली बाउंसिंग कूदते हुए, उछलते हुए, प्रसन्नता के साथ, मियरली माने प्रसन्नता होता है, बाउंसिंग माने कूदते हुए, जैसे गेंद भागती है तो कूदते हुए जंप करते हुए जाती है और बगैर किसी बाधा के आगे भागती जाती है। आगे देखिए डाउन द स्ट्रीट, नीचे गली में, एंड then merely over, और तब उससे आगे बढ़ गई, और तब गेंद उससे आगे बढ़ गई। There it is in the water, there it is in water, और कहाँ चली गई, पानी में। आगे जो पानी था उसमें गेंद चली गई। नो यूज टू से, यह कहना, नो यूज टू से, ध्यान दीजिएगा, यह कहना बेकार है। ओ there are other balls, अन्य भी गेंदें हैं, there are other balls, अन्य भी गेंदें हैं। यहाँ पर पोएट कह रहा है कि ये गेंद चली गई लेकिन बहुत सारी गेंदें आ जाएंगी, इस गेंद का कोई वजूद, लेकिन उस गेंद के साथ जो उस छोटे से बालक की स्मृति जुड़ी है वहां पर इसकी बात कह रहा है। ओ there are other balls, अन्य गेंदें हैं। एन अल्टीमेट सेकिंग, पूरी तरह से, सेकिंग माने हिल जाना, ग्रिप माने कष्ट के, कष्ट से, फिक्स the boy, पूरी तरह से वह बच्चा वहां पर उस गेंद को देखते हुए, ग्रिप फिक्स the boy, वहीं पर खड़ा है। ऐसे स्टैंड रिगिट, रिजिट, स्थिर भाव से वह बच्चा वहीं पर खड़ा है, कांपते हुए, ट्रेम्बलिंग माने कांपते हुए, स्टेयरिंग डाउन नीचे देखते हुए, वह बालक स्थिर भाव से कांपते हुए वहीं पर नीचे गेंद को, जहां पर गेंद गई है उसको देखते हुए खड़ा है। All his young days into the harbour, all his young days, उसके इस प्रारंभिक जीवन में अभी बालक जो सीखने का प्रयत्न कर रहा है, हानि और लाभ, वही कह रहा है ऑल his young days, उसके शुरुआती दिनों में, इनटू the harbour, harbour माने बंदरगाह होता है जहाँ पर नाव आकर के रुकती हैं, तो यहाँ पर पानी से मतलब है तालाब चाहे जो भी लगा लीजिए।
And all his young days into the harbour, उसके प्रारंभिक जीवन में उसकी गेंद तालाब में चली गई। वेयर his ball went, जहाँ पर उसकी गेंद चली गई, जहाँ पर उसकी गेंद चली गई, उसी के बारे में कह रहा वेयर his ball went, जहाँ पर उसकी गेंद चली गई। I would not introduce on him, poet कहता है I would not introduce to on him, मैं उसको यह बताने का प्रयत्न नहीं करूँगा कि क्या हानि है और क्या लाभ है, बच्चा खुद ही सीखे, खुद ही जाने। हाँ देखिए, जैसा कि आपने चित्र में देखा भी है कि गेंद को बालक कैसे जो है मार रहा है। His ball went, I would not हो गया। ए डाइम, ए डाइम मतलब होता है कि जैसे हमारे यहाँ हिंदुस्तान में रुपया पैसा चलता वैसे वहाँ की बात है। तो एक डाइम बराबर होता है टेन सेंट, एक डाइम बराबर टेन सेंट होता है, या वन बाई टेन यानी दसवां भाग, डॉलर का दसवां भाग। अनदर बॉल, पोएट कह रहा है कि जो गेंद की कीमत है वह टेन सेंट की है। Is worth now, यही उसकी जो है वर्थलेस है, मतलब दस सेंट बहुत मायने नहीं रखता है। अनदर बॉल आ जाएगी दस सेंट की। Now he senses his first responsibility, responsibility माने होता है जिम्मेदारी। लेखक कवि कह रहा है कि गेंद की जो कीमत है वह दस सेंट की है, लेकिन यहाँ पर पैसे का मतलब नहीं है, दस सेंट की कोई गणना नहीं है, no counting. Now he sense, अब उसको यह सोचना है, फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी जिम्मेदारी होती है। यह बालक की, उस छोटे से बालक की जिम्मेदारी होती है, सीखने की जिम्मेदारी होती है कि किसी चीज़ के खो जाने से किस तरह हमको धैर्य रखना है, किसी चीज़ के खो जाने से हमको कैसे धैर्य रखना है। इन ए वर्ल्ड ऑफ पोजीशन, इस संसार में, पोजीशन माने होता है वस्तु, इस संसार में हमारे पास बहुत सी वस्तुएं होंगी। In a world of possession, इस संसार में हमारे पास धन दौलत, गाड़ी, तमाम सारी जो है वस्तुएं होंगी जो एक दिन हमसे अलग हो जाएंगी। People will take ball लोग गेंद को खरीद लेंगे। Ball will be lost always, और पुनः बॉल जो है खो जाएगी। यहाँ कहने का मतलब हम अपनी परिश्रम से, मेहनत से बहुत सी वस्तुओं को बना लेंगे। गेंद को यहाँ पर इंडिकेट करते हुए बहुत सटीक जो है पोएट डिस्क्राइब कर रहा है, गेंद के माध्यम से कह रहा है कि हम इस संसार में कमा करके बहुत सी वस्तुएं बनाते हैं, लेकिन एक दिन ऐसा आता है कि जिस प्रकार गेंद पानी में जाकर के खो गई, वैसे जो हम बनाए रहते हैं वह भी खो जाता है और पुनः हम परिश्रम से उसको बनाते हैं। वही कह रहा है ball will be lost always little boy, है छोटे लड़के, and no one buy a ball back, कोई गेंद, no one buy a ball back, गेंद कोई पुनः, नो वन बाई कोई नहीं खरीदता है बॉल बैक वापस, पुनः कोई बॉल नहीं खरीदता है। मनी इज एक्सटर्नल, धन का तो आना जाना है, संसार धन है तो बहुत कुछ है, पैसे का कोई वजूद नहीं है। ही इज ए लीनिंग, वह झुका हुआ है। Learning, he sorry he is learning, वह सीख रहा है, बालक सीख रहा है किसी चीज़ के बिछुड़ने से कितना डर, क्या सीखना चाहिए, यही है। Well behind his desperate eyes, उसकी जो निराशा भरी निगाहें हैं। The epistemology, epistemology of loss, यहाँ पर जो पोएट कह रहा है, जो खोने की जो प्रवृत्ति है, हमको सीखना है। हाउ टू स्टैंड, किस प्रकार हम खड़े हों। अगर हमारी कोई वस्तु हमसे खो जाती है तो उस स्थिति में हम किस प्रकार अपने धैर्य को बनाए रखें, या हानि लाभ के जो हानि की जो जानकारी है उसको हमें सीखना है। हानि होने पर जो कष्ट होता है, ऑफ लॉस है ना, हानि होने पर जो कष्ट होता है उसको हमें सीखना है। हाउ टू स्टैंड अप, किस प्रकार स्थिर रहना है, किस प्रकार अपने संतुलन को बनाए रखना है। नोइंग जानना है, what every man must one day know, knowing that या जानते, नोइंग जानते हुए, व्हाट एवरी मैन मस्ट, हर एक आदमी मस्ट वन डे नो, एक आध एक दिन सीख जाता है। And most know many days, और बहुत से लोग पहले ही सीख लेते हैं, बहुत से लोग यह बात पहले ही सीख लेते हैं। हाउ टू स्टैंड अप, कि किसी चीज़ के खो जाने से हम अपने धैर्य को कैसे बनाए रखें, किसी चीज़ के खो जाने से हम अपने धैर्य को कैसे बनाए रखें। कंप्लीट हुई पोएम। Thank you.